तो हलो दोस्तेग फिर स्वागत करता हूँ आपका मेरे यूटूब चैनल पे तो आज मैं लेकर आया हूँ एक बहुत बड़ी खुशकबरी जी हाँ क्योंकि BCCI ने अनाउन्स कर दिये हैं IPL के सारे डीटेस, सारे वेन्यूज वगएरा, सारे देट्स वगएरा और कौन-कौन से ग्रुप में कौन-कौन सी टीमें है, यह सारी डीटेस अनाउन्स हो चुकी है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे उन्हीं सारी चीजों के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम ग्रूप के बारे में तो दो ग्रूप बनाये गए हैं ताकि इस बार 2011 की तरह मैं सब ना हो और group B में है CSK, SRH, RCB, Punjab Kings और Gujarat Titans तो यह जिस serial number में लिखे गए हैं उस serial number का भी बहुत महत पूर्न है क्योंकि इसी हिसाब से matches डिसाइड हुए हैं और इसी हिसाब से matches होंगे तो वो मैं बता देता हूँ आपको हर एक team league stage में खेलेगी 14 matches जिसमें से 5 team होंगे 2-2 matches और बाकी बच्चे 4 team होंगे तो कौन सी होंगी वो team है जिससे होंगे 2-2 matches तो वो मैं आपको बता देता हूँ जैसे की KKR team है तो KKR के group में बाकी बच्ची हैं 4 team है तो उन 4 team होंगी उसके 2-2 matches और जो group B में KKR के सामने है SRH उससे होगी 2 matches और बाकी बच्चे CSK, RCB, Punjab, Kings, Gujarat, Titans इनसे होंगे 1-1 match तो कुछ इसी परकार से खेले जाएंगे 14 matches तो एक और example देता हूँ जैसे MI है तो MI के जो 4 team है उसकी group में उनसे होंगे 2-2 matches और Chennai Super Kings से होंगे 2 matches और बाकी बच्चे SRH, RCB, Punjab, Kings, Gujarat इनसे होंगे सिर्फ एक match IPL 2022 की date भी जारी कर दी है वो है 26 March 26 March Saturday से ये game स्टार्ट हो जाएगा और इसकी venues भी decide हो चुकी है इसके 70 match जो league stages में होने वाले हैं उनसमें से 55 matches होंगे मुंबई में और बाकी बच्चे 15 matches होंगे MCA पूने में तो सभी टीमें खेलेंगी 7 home matches और 7 away matches तो टोटल 14 matches खेलेगी लीग में तो अगर आप भी हैं किरिकेट के सचे फैन तो प्लीज इस वीडियो को दिल से लाइक कर दें और साथ ही साथ ऐसे ही latest update के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम आपके लिए ही लाते रहते हैं latest update जुड़ी news तो तब तक के लिए धन्यवाद take care keep playing play hard